हाय एवरीवन, सो इस वीडियो में हम बात करेंगे ऑप्टम कंपनी के बारे में। तो उसके इंटरव्यू क्वेश्चंस को हम डिस्कस करेंगे, इंटरव्यू प्रोसेस को हम डिस्कस करेंगे, सब कुछ को डिस्कस करते हैं। तो ये जो वीडियो है बेसिकली ये मैं बना रहा हूँ इंटरव्यू के लिए, जो ऑनलाइन असेसमेंट है उसके लिए मैं वीडियो अलग से बनाऊंगा, वरना ये वाली काफ़ी लेंदी हो जाएगी, ठीक है। तो केवल ये मैं इंटरव्यू के लिए बना रहा हूँ। और इंटरव्यू कौन सा, टेक्निकल इंटरव्यू। चाहे आप इसमें इंटर्नशिप में जा रहे हो या फिर आप फुल टाइम जॉब में जा रहे हो, कोई ज़्यादा फर्क पड़ता नहीं है। मैं आपको सही बताऊं तो लगभग एक ही टाइप का इंटरव्यू होता है। तो आपका टेक्निकल इंटरव्यू एक या दो हो सकते हैं। अगर आप फुल टाइम में हो, इंटर्नशिप में हो तो आपके एक ही इंटरव्यू होगा, ठीक है। तो दोनों लगभग एक से ही होते हैं, ज़्यादा कुछ दोनों में डिफरेंस होता नहीं है। तो मैं डिस्कस करता हूँ क्या क्या टॉपिक्स आपको पढ़ के जाने हैं, कैसा इंटरव्यू होता है, और एचआर के बारे में भी डिस्कस हम कर लेंगे। तो सबसे पहले बात करता हूँ टेक्निकल इंटरव्यू की, ठीक है। तो जो ऑप्टम जो कंपनी है, इसका जो टेक्निकल इंटरव्यू है, इसका सबसे पहले मैं लेवल बताता हूँ। तो इसका जो लेवल है, अगर आप एक अच्छी प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी को मतलब प्रिपेयर कर रहे हो या अगर आप टारगेट कर रहे हो, तो इसका जो लेवल है वो ईजी है, ज़्यादा डिफिकल्ट इसका इंटरव्यू होता नहीं है। लगभग आपका 40 मिनट्स का इंटरव्यू चलेगा, राइट। और 40 मिनट्स के इंटरव्यू में होगा क्या, पूरा इंटरव्यूअर पर डिपेंड करता है। या तो वो आपसे एक कोडिंग क्वेश्चन पूछ लेगा which is around 20-25 minutes, 5 minutes का फॉर्मल डिस्कशन, ठीक है, 10 मिनट्स का Projects, इंटर्नशिप, कोर्सियस, इस टाइप का आपका कुछ इंटरव्यू रहेगा। इंटरव्यू के मूड पर डिपेंड करता है। और अगर ऐसा नहीं हुआ तो 40 मिनट के इंटरव्यू में आपसे क्या पूछा जाएगा, ऊप्स, Projects, डीबीएमएस, अगर कोई इंटर्नशिप करी है वो, जो आपने स्किल्स लिखी है वो, बिहेवियर, और कुछ केस टाइप के क्वेश्चंस भी आ सकते हैं कि अगर कुछ ऐसा ऐसा सिचुएशन ऐसा हो रहा है तो हम क्या डेटा स्ट्रक्चर्स यूज कर सकते हैं या क्या कर सकते हैं उस टाइप के, और थ्योरी ऑफ डीएसए। तो कुछ एक डिपेंड करता है। अगर उसने कोडिंग क्वेश्चन पूछ लिया तो आपका इंटरव्यू कुछ लगभग ऐसा जाएगा। अगर कोडिंग क्वेश्चन नहीं पूछा तो इन सब्जेक्ट्स के ऊपर ज्यादा फोकस आपके किया जाएगा। तो दोनों के मैं डिस्कस कर लेता हूं। तो सबसे पहले मैं बात करूंगा कोडिंग क्वेश्चन की। अगर कोडिंग क्वेश्चन पूछा तो लीट कोड इजी या मीडियम होगा, हार्ड आने का कोई चांस ही नहीं है। हार्ड कभी आज तक इस कंपनी में पूछा ही नहीं गया है। लीट कोड इजी या मीडियम, इसके लिए आप क्या कर सकते हो, आप स्टैंडर्ड क्वेश्चंस कर सकते हो। मैं कहूंगा 180 क्वेश्चंस कर लो, इनफ है आपके लिए। 180 क्वेश्चंस फ्रॉम टेक you forward, वो आपके लिए इनफ है।
इस कंपनी के लिए, राइट। सो ये 180 क्वेश्चंस आपके अच्छे से प्रिपेयर आपको कर देंगे, इससे ज़्यादा करने की आपको जरूरत नहीं पड़ेगी, राइट। तो एक कोडिंग क्वेश्चंस आप वहाँ से कर सकते हो। अब बचा ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव मिनट्स में आपका ये निकल जाएगा। उसके बाद 5 मिनट का जो आपको फॉर्मल डिस्कशन है आपके बारे में, और कैसे है, कैसा दिन जा रहा है, और क्या काम करते थे कॉलेज में, कौन सा फेवरेट सब्जेक्ट था, आपका इंट्रोडक्शन वगैरह होगा, ये मैं 5 मिनट्स में इसको मान लेता हूँ, ठीक है। तो ये तो आप खुद से प्रिपेयर कर ही लोगे अपने बारे में, है ना। 10 minutes projects internship course, yes, इसके बारे में बात करूँ तो प्रोजेक्ट्स को कैसे प्रिपेयर करना है उसकी लिंक आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में, जहां पे मैंने बता रखा था कि how to prepare for projects. Description videos में ये लिंक आ रही होगी, तो वहां पे मैंने एक एक क्वेश्चन को डिस्कस किया है विद आंसर, तो प्रोजेक्ट आपका वहां से प्रिपेयर हो जाएगा। इंटर्नशिप के बारे में आपको ये बताना पड़ेगा कि आपने इंटर्नशिप में क्या किया था, कैसा काम किया था, ठीक है। तो वहां से आपको इंटर्नशिप प्रिपेयर करके जानी पड़ेगी। कोर्स सीएस की बात करूं तो आप Geeks for Geeks, Java T point, tutorial point, इनको आप फॉलो कर सकते हो। कोर्स सीएस में आ जाता है आपका DBMS, OOPS, OS, software engineering, ये सब छोटी मोटी डेफिनेशंस आपसे पूछी जाएंगी, नॉर्मल चीजें पूछी जाएंगी, ठीक है। डीबीएमएस पे खासकर आप ध्यान देना, वहां पे आपको थोड़ा सा ड्रैग किया जा सकता है, जिसमें आ जाता है आपका नॉर्मलाइजेशन, ईआर डायग्राम और स्कीमा स्ट्रक्चर, आपसे एसक्यूएल की को क्वेरीज पूछी जा सकती हैं। तो डीबीएमएस आपको फुली प्रिपेयर करके जाना है अच्छे तरीके से। प्राइमरी की रिलेशनशिप क्या होता है, कुछ प्रॉपर्टीज वगैरह पूछी जा सकती हैं, तो इसलिए आपको डीबीएमएस ढंग से प्रिपेयर करके जाना है। और अगर मैं बात करूं इसमें, तो इसमें मैं सब चीज़ें ऑलरेडी डिस्कस कर ही चुका हूं। आपका प्रोजेक्ट्स हो गया, डीबीएमएस हो गया, इंटर्नशिप हो गया। स्किल में तो आपने जो भी चीज़ लिखी है वो आपको खुद को पता होनी चाहिए, जो भी आपने स्किल्स लिखी हैं वो आपने रेज्यूमे में मेंशन करी वो तो आपको पता होना ही चाहिए। बिहेवियर क्वेश्चन के लिए बताना चाहूंगा कि आपको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक आ रही होगी FAQ in HR round, वहां पे एक पीडीएफ अटैच है, उस पीडीएफ में सारे क्वेश्चंस विद आंसर हैं, तो वहां से आके आप प्रिपेयर कर सकते हो। केस क्वेश्चंस में क्या होता है बेसिकली कि आपको एक कोई सिचुएशन दी जाएगी, उसमें पूछा जाएगा क्या कौन सा डेटा स्ट्रक्चर वगैरह यूज करना चाहिए। उसके लिए भी मैं कहूंगा कि बेसिक डीएसए आपको आना चाहिए, तो वो तो आप इस कंपनी के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, ऑनलाइन असेसमेंट भी क्लियर करा है तो आपको आता ही होगा। तो वो बेस बेसिक आपका डीएसए के मतलब आ, किस डेटा स्ट्रक्चर का क्या एडवांटेज वगैरह होता है, तो वो होता है। थ्योरी ऑफ डीएसए में आपसे पूछा जा सकता है बीएसटी की प्रॉपर्टीज क्या है, हीप की प्रॉपर्टी क्या होती है, कैसे वर्क करता है, ऐसे छोटी मोटी चीजें आपसे पूछी जा सकती हैं। तो इसके लिए भी मैं आपको वही कहूंगा कि बेसिक डीएसए भी आप जीएफजी से प्रिपेयर कर सकते हो, या कोई भी आपने कोर्स वोर्स से किया हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कहीं से भी आप प्रिपेयर कर सकते हो। तो इतना ही आपसे एक्सपेक्ट किया जाएगा, इससे ज़्यादा नहीं किया जाएगा। बात करूं अगर ऊप्स की, तो ऊप्स के लिए आप आई बटन में एक वीडियो आ रही होगी, उसको आप देख सकते हो कि आप ऊप्स को प्रिपेयर कैसे कर सकते हो, राइट। हमने ऑलरेडी बना रखी है, वरना आपका जैसे भी बनो तो आप जीएफजी पे जाके चेक कर सकते हो, ऊप्स वगैरह भी पढ़ सकते हो। तो दिस इज बेसिकली आपका टेक्निकल इंटरव्यू। इससे ज़्यादा टेक्निकल इंटरव्यू में ज़्यादा कुछ नहीं पूछा जाता है। एचआर में बात करूं तो जैसे मैंने यहाँ पे लिखा था बिहेवियर क्वेश्चन, जिसके लिए आपको डिस्क्रिप्शन में एक वीडियो मिल जाएगी FAQ in HR round, उसमें पीडीएफ अटैच है, वही सारे क्वेश्चन एचआर में पूछे जाते हैं बेसिकली, तो वो वहां से जाके आप प्रिपेयर कर सकते हो। So this is all about the interview process of Optum. So I think मैंने हर चीज़ क्लियर कर दी है क्या क्या आपसे पूछा जाएगा। तो thank you so much for watching this video.